Hello everyone good morning welcome back to another video नमस्ते, स्वागत है आप सभी को मेरे आज के डेली रूटीन ब्लॉग में और मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो गाइस आज मैं आई थी सुबह सुबह मॉर्निंग वॉक पे और जब सुबह मॉर्निंग वॉक पे आई थी, तब मैंने वीडियो बनाना <laughs> भूल ही चुकी थी तो अभी वापस घर जा रही हूँ गाइस तो सभी को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामना हैप्पी इंडिपेंडेंस डे गाइस तो अभी बस वापस घर जा रही हूँ और इतना बारिश हो रहा है। मतलब जब मैं आई थी सुबह सुबह बारिश इतना नहीं था, लेकिन अभी बारिश हो रहा है और बादल भी गरज रहे गाइस, घर पहुंचूँगी भी नहीं पहुंचूँगी। तो चलिए गाइस, आज का दिन शुरू हो चुका है और आज है आज़ादी का दिन। तो चलिए क्या क्या करती हूँ मैं आप सबको दिखाती हूँ और मेरे ब्लॉग एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए थोड़ा सा मैं यहाँ का व्यू दिखा देती हूँ, बारिश हो रहा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है गाइस। तो चलिए दिखाती हूँ।
तो जैसे मैं मॉर्निंग वॉक से वापस आई तो देखिए बच्चे यहाँ पे रास्ते पे वॉक कर रहे थे और ये बच्चे इतने जल्दी कैसे उठ जाते हैं मैं समझ नहीं पाती हूँ। जब मैं बच्ची थी तभी भी मम्मी बोलती थी कि तू इतनी जल्दी उठ जाती थी। सच्ची में बच्चे जब होते हैं ना तब जल्दी उठने का मन करता है और जब स्कूल पढ़ते हैं, कॉलेज जाते हैं तब ऐसा लगता है कि कोई हमें सोने दे, कोई हमें सोने दे। लेकिन बच्चे में बच्चे जब होते हैं तब ऐसा लगता है कि उठकर जल्दी से खेले, ये करे वो करे। तो बस मैं घर चली गई, घर जाके दिन का सारा काम कर लिया गाइस। लेकिन अभी मैं सीधा आप सबको खाने में मिल रही हूँ क्योंकि सुबह का मैंने दिखाया नहीं और आज हम लोगों ने ब्रेकफास्ट किया नहीं। तो अभी मम्मी ने खाना बना चुके हैं। यहाँ पे कद्दू मटर और जो एलिफेंट एप्पल है उसका सब्जी बनाया है, उसके बाद चावल बनाया है और यहाँ पे सलाद भी और ये करेला और नींबू और सॉरी <laughs> करेला और आलू की सब्जी बनाया है। तो चलिए आज तो बहुत ही ज़्यादा बहुत कुछ बना दिया मम्मी ने। थोड़ा सा निगुरा भी बनाया है, थोड़ा सा आलू का चोखा भी बनाया है भाई के लिए। भाई को पसंद है लेकिन आज भी भाई घर पे नहीं है, वो परेड देखने के लिए डिगबोई गया है, मतलब मार्केट गया है, वहाँ पे इंडिपेंडेंस डे का कुछ सेलिब्रेशन कर रहे इसीलिए। तो यहाँ पे मम्मी ने चावल भी डाल दिया है। मम्मी को बोली कि बस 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 बहुत हो गया, लेकिन मम्मी ऐसी होती है ना, मैं थोड़ा सा बोलती हूँ ना वो थोड़ा सा ज़्यादा ही डाल देती है। तो बस हम लोगों ने खाना खा के जैसे बैठे थे फिर चाची आ गए थे। और हमारे घर में मैं बोली रही हूँ गाइस, जब तक हम चाची के घर दिन में एक बार ना जाए तब तक शांति नहीं मिलती, और जब चाची हमारे घर एक बार ना आए हमें शांति ही नहीं मिलता। मतलब एक बार जाना तो पड़ता ही पड़ता है, क्योंकि चाची भी अकेली है तो वो भी घर में बैठकर क्या करेगी, और हम माँ बेटी है तो घर में कितनी बैठते रहे। कभी कभी चाची के घर जाते, चाची चाय पकौड़ा बनाते और चाची पकौड़ा बहुत मस्त बनाते गाइस, बहुत ही टेस्टी। तो बस यहाँ पे चाची चले गए थे तो मैं बड़े पापा के घर जा ही रही थी, तो मुझे रास्ते में क्या दिखाई दिया पता है, मैं अभी आप सबको दिखाती हूँ। मुझे सुबह नहीं दिखा था, अभी दिखाती हूँ। चाचा के घर मतलब फ्लैग लगाया हुआ था गेट पर, मैंने सुबह तो नहीं दिखा था, अभी देख रहा देख रही हूँ। और इसको देखकर मुँह से अपने आप ही गाना निकल गया है और
तिरंगा लहरा
दो, लहरा दो, लहरा लहरा दो लहरा दो। गाइस तो खाना खाने के बाद अभी हम लोग चल दिए namkaran सेरेमनी में। मतलब हम लोग का यहाँ पे घर सामने मतलब रिलेटिव ही है, बुआ बोलना पड़ता है उनके नाती का आज namkaran सेरेमनी है, तो हम वहीं पे जा रहे और हम मेरे साथ मम्मी, चाची, बड़ी मम्मी, भैया की बेटी सारे लोग जा रहे। तो आज मैंने सुबह का इतना ज़्यादा मैंने नहीं दिखाया। तो अभी हम चाचा के घर गए थे, लेकिन मैंने दुपट्टा वहीं पे छोड़ के आगे गई। मैं इतनी भुलक्कड़ हूँ, छी छी, खुद पे ही शर्म आ रहा है। तो मैंने अभी भैया की बेटी को भेजा है। मैं अभी यहाँ पे वीडियो बना रही थी ना, तब मुझे पता चला कि मेरे दुपट्टा कहाँ गया। तो <laughs> मतलब घर में लेने की आदत नहीं है ना, तो मैं कभी कभी दुपट्टा भूल जाती हूँ। सच्ची बोलूँ, मैं झूठ नहीं बोलूँ, मैं कभी भी कहीं भी जाती हूँ ना, कभी पर्स छोड़ के आ जाती हूँ, कभी फ़ोन फ़ोन तो अभी व्लॉग बनाती हूँ ना तो फ़ोन ज़्यादा नहीं छोड़ती, नहीं तो फ़ोन भी कभी कभी छोड़ के आ जाती हूँ मैं। मेरे साथ ऐसा बहुत बार हुआ है कि फ़ोन कितने बार मैं दुकान पर छोड़ के आ गई, इसके बाद जाने के बाद फिर मुझे मिला है बाई चांस, मतलब जो किस्मत अच्छी है। तो पर्स भी मैं कितनी बार छोड़ के आई हूँ। ऐसे ही आज दुपट्टा देखिए चाचा के घर छोड़ के आ गई, मुझे इतनी शर्म आ रही है। तो मेरे हस्बैंड कभी कभी बोलते कि तू खुद ही कहीं मतलब छूट के ना आ जाए, तो कोई बात नहीं, कभी कभी ऐसा होता है। और किस किस के साथ ऐसा होता है मुझे कमेंट करके बताना। मेरे साथ तो बहुत ही ज़्यादा होता है कि दुपट्टा ही छोड़ के आ गई। <laughs> तो कोई बात नहीं, कभी कभी ऐसा होता है। तो चलिए अभी namkaran में जा रहे और यहाँ पे आ, मेरे फैमिली मेम्बर जो भी है, मतलब मम्मी, चाची, बड़ी मम्मी, वो लोग आ रहे हैं। तो चलिए मैं दिखाती हूँ आप सबको।
तो बस हम लोग पहुँचने ही वाले हैं और घर से थोड़ा सा दूर ही है तो चल चल के जाना पड़ रहा है। और सुबह इतना ज़्यादा बारिश हुआ था, लेकिन जब हम निकले तब ऐसे धूप हुई, धूप निकली थी ना, तो क्या ही बताओ, इतना ज़्यादा गर्मी थी। तभी भी अभी जाना तो पड़ेगा ही, जहाँ इनवाइट किया है वहाँ नहीं जाएँगे तो अच्छा भी नहीं लगता, और अपने ही रिलेटिव है तो वहाँ तो जाना तो पड़ता ही। तो बड़ी मम्मी, मम्मी, चाची हम लोग पहुँच चुके हैं उनके घर जहाँ पे namkaran सेरेमनी था। तो बस अभी अंदर जाते हैं और हो सके तो आपको मैं छोटू से बेबी से भी मिलवाऊंगी, उसके बाद फिर आ, उनकी मम्मी से भी मिलवाऊंगी। तो बस ऐसे खुशियों को टाइम में ना बहुत ही अच्छा लगता है और छोटे छोटे बच्चों को देखने तो मुझे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो बस हम लोग अंदर चल दिए और यहाँ पे पंडित जी ने बस अभी namkaran ख़त्म कर लिया है। तो यहाँ पे देखिए छोटू सा बेबी और उनकी मम्मी, और यहाँ पे लाइट थोड़ा सा कम था ना तो थोड़ा सा धुंधला धुंधला मतलब वो आ रहा है। तो मैं अच्छे से आपसे सामने से दिखाऊंगी। और जो भी गिफ्ट वगैरह लेके गए थे हमारी मम्मी, चाची, वो लोग वो सारे दे रहे। और बड़ी मम्मी तो पुआ बना के भी लेके गए थे और मैं बोलती हूँ ना मुझे पुआ बहुत ज़्यादा पसंद है, तो इसी टाइम में ज़्यादातर पुआ खाते हैं और मेडिसिन वगैरह डालकर, मतलब जो होम रेमेडी कुछ सामान वगैरह डाल के, तो इस टाइम में बहुत ज़्यादा खाते हैं जब बच्चे हो जाते हैं ना उसके बाद। तो देखिए ये है छोटू सा नन्हा सा बच्चा और ये लड़का है गाइस, और कितनी क्यूट है देखिए ना, उसका नाक कितना क्यूट है, मतलब इसको तो मैं देखती रहूँ देखती रहूँ तभी भी मन ना भरे। तो बस
यहाँ पे सो, सोया हुआ था और ये है मेरी छोटी मम्मी की नातिन और जाके ही उसने छोटू सी बेबी को ले ही लिया क्योंकि बच्चे ऐसे होते हैं बच्चों को देखकर मतलब वो दूर से ही बोल के आई थी आज मैं भाई को देखने जा रही हूँ आज मैं भाई को देखने जा रही हूँ। मतलब छोटे छोटे बच्चे को ना बच्चे से बहुत ज़्यादा लगाव होता है। तो बस यहाँ पे हम लोगों को खाने के लिए बुला लिया था तो हम लोग यहाँ पे खाने के लिए बैठे हैं। इधर मम्मी लोग बैठे थे मम्मी बड़ी मम्मी चाची बुआ उसके बाद फिर हम लोग इधर बैठे थे। तो यहाँ पे दिया था पूरी और ये है मेरा भाई जो चाचा का लड़का और ये कैसे खा रहा था और मैं इसको इतना मतलब उसको पता नहीं था मैं वीडियो कर रही हूँ। तो जब उसने खाया और मैंने बताया ना उसको इतनी हँसी आई इतनी हँसी आई और वो बोला था कि ये वीडियो मत डालना ये वीडियो मत डालना तो थोड़ी मैं ये वीडियो नहीं डालूँगी डालूँगी डालूँगी। <laughs> तो बस यहाँ पे हम खा रहे और यहाँ पे पूरी दिया था उसके बाद दो सब्ज़ी खीर जो मटर और तिल की गोरखाली चटनी वो भी था। उसके बाद फिर खा के हम चले गए दूसरी बुआ के घर वहाँ पे और रास्ते में ऐसा लग रहा था कि आज़ादी बस इन लोगों को ही लगी है। ऐसे स्पीड में बाइक लेके जा रहे हैं ना क्या ही बताऊँ। तो बस यहाँ पे हम बुआ के घर आए थे बुआ के घर के आगे दुकान था तो दुकान में थोड़ी देर बैठ लिए। उसके बाद अभी हम जा रहे हैं बुआ के घर और ये घर मैंने आप सबको बहुत बार दिखाया है। जब दो तीन बार मैं आई हूँ जो मैं पहले से मेरे कोई वीडियो देखता है ना तो उनको पता होगा। तो गाइस आज ना मैं वीडियो बहुत स्लो स्लो और स्लो स्लो बोल रही हूँ। क्यों पता है? क्योंकि मुझे बहुत सारे लोगों ने बोला है कि आप एक ही सांस में बोलते हो, एक ही सांस में बोलते हो। तो अभी मैं सुनना चाहती हूँ कि वो क्या बोलते हैं कि आप रुक रुक के बोलते हो, आप ये बोलते हो, वो बोलते हो, इसीलिए। मतलब मतलब रुक रुक के बोलो तभी भी प्रॉब्लम, ना बोलो तभी भी प्रॉब्लम, स्पीड बोलो तभी भी प्रॉब्लम, पता नहीं यार। और उसके बाद फिर हम लोग बुआ के घर से वापस घर आ गए गाइस और रास्ता में इतना अच्छा लग रहा था मतलब मौसम बहुत ही अच्छा था, धूप नहीं था और हवा चल रही थी। और इस वक्त ना जो चार और पाँच बजे के टाइम में ना जो यहाँ का नज़ारा होता है वो इतना अच्छा लगता है, वो देखिए नज़ारा देखिए इतना अच्छा है। और आते आते मम्मी ने सब्जी भी लेके आ गई निगुरा, और अभी मम्मी को बस निगुरा ही खाना है। मम्मी निगुरा कितना पसंद, मम्मी से भी ज़्यादा भाई को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मम्मी को तो निगुरा मिल ही गया, चाची को देखिए निगुरा भी लेके आई है, उसके बाद अरबी के पत्ते भी लेके आई है, उसके बाद फिर बेम्बो शूट भी लेके आई है, मतलब सब्जी ही सब्जी सबका। तो बस अभी हम लोग घर पहुँचने ही वाले हैं। और मैं बोली हूँ कि namkaran में गए थे और घर के लिए <clears throat> सॉरी सब्जी भी लेके आ गई, तो सब हंस रहे थे। उसके
सो गाइस घर पहुँचने ही वाले हैं और आते आते थोड़ा सा निगुड़ा भी लेके आई, मम्मी खरीद के लेके आई, मैं रास्ते से ही उठा के लेके आ गई। तो बस namkaran था, ज़्यादा बड़ा नहीं था, छोटा ही था। तभी भी मैंने आप सबको दिखा दिया है कि मतलब हर चीज़ दिखाती हूँ तो वो भी दिखाने का तो मन करता ही है। तो बस छोटा ही था, इतना कुछ बड़ा नहीं था ताम झाम, लेकिन अच्छा है, सिंपल है, अच्छा था। तो चलिए घर पहुँच चुकी हूँ, मम्मी और बड़ी मम्मी जा रहे। तो उफ थक गई चल चल के जाके और चल चल के आके। तो चलिए गाइस अभी मैं घर जाती हूँ, उसके बाद चेंज करती हूँ, थोड़ा सा पानी वगैरह पीती हूँ। चल चल के आके आके थक गई।
और आज दिन में नहीं सोई ना तो ऐसा लग रहा है कि और आज दिन में नहीं सोई ना ऐसा लग रहा है कि बस अभी सो जाऊँ सो जाऊँ नींद जैसा लग रहा है। आ, मतलब दिन में सोने की आदत हो जाए ना तो बहुत ही बुरा है। बहुत बुरा आदत कैसे छुटाए पता नहीं। तो पहुँच चुके हैं हम घर। गाइस वहाँ से आके घर में चेंज किया। उसके बाद फ़ोन देखने के लिए थोड़ा सा बेड में सोई थी। ऐसे मतलब नींद लगी ना मुझे मुझे कि दिन में सोने की आदत है और अभी सो भी नहीं सकती क्योंकि अभी सोऊँगी तो रात में फिर नींद नहीं आएगी। अभी शाम होने वाली है, हम लोग शाम में नहीं सोते हैं ना। आ, तो इससे नींद आई तो फिर मम्मी ने बोला कि मैंने बोला मम्मी को मम्मी मुझे इतनी नींद आ रही है ऐसा लग रहा है कि अभी मैं सो जाऊँ। तो मम्मी बोला चलो चाची के घर जाके आते हैं अगर नींद लग रही है तो। तो मैंने बोला ठीक है चलो जाके आते तो चलिए अभी चाची के घर जाते और मतलब वहाँ पे कुछ ज़्यादा ही खा लिया होगा मेरा पेट ऐसा हो रहा है कि ऊपर आ रहा है जो खाया हुआ है ना। तो आज तो गाइस मेरे पेट में कुछ नहीं जाएगा तो मम्मी को मैंने शाम में बोल दिया, अभी बोल दिया कि मैं आज रात को कुछ खाने वाले नहीं हूँ क्योंकि मेरा पेट इतना फुल हो गया है। और आजकल क्या हो जाता है पता नहीं, कुछ खाती हूँ ना तो मतलब ज़्यादा ही एसिडिटी जैसा हो जाता है, भर जाता है थोड़ा सा इतना शायद खाने से ही। तो अभी बस चाचा के घर आ गई। चलिए थोड़ी देर यहीं पे बैठते हैं। गाइस शाम हो चुका है, चाची के घर से आ गई क्योंकि मम्मी को पूजा करना था शाम का तो शाम तक तो नहीं रह सकते थे, इसीलिए हम आ चुके हैं। मम्मी ने पूजा भी कर लिया है। और सॉरी गाइस पीछे बहुत ज़्यादा मतलब आवाज़ शोर शराबा हो रहा होगा, लेकिन क्या करें, अभी बड़े पापा के घर में छः छः बच्चे हैं, अभी मैं उन लोग को जाके चुप भी तो नहीं करा सकती। तो वो लोग तो अपने घर में अभी बातें करेंगे, चिल्लाएँगे, रोएँगे खेलेंगे, कुछ भी करेंगे, लेकिन थोड़ा सा आप लोग एडजस्ट कर लीजिएगा। तो बस चाची के घर से आगे और थोड़ा सा बेटर फील हो रहा है मुझे। तो बहुत ज़्यादा शोर शराबा होता है, क्या करूँ गाइस। तो बस अभी थोड़ा सा बेटर फील कर रही हूँ। एसिडिटी बहुत ज़्यादा हो गया है मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि थोड़ा सा भी कुछ खाती हूँ ना तो मतलब डाइजेस्ट ही नहीं होता है। तो गाइस आज का जो भी दिन का था वो मैंने आप सबको दिखा दिया। आज था इंडिपेंडेंस डे, लेकिन इंडिपेंडेंस स्पेशल कुछ भी नहीं हुआ, बस घर का काम वगैरह किया, वो तो आप सबको नहीं दिखाया। तो आज namkaran था, वहाँ गए, थोड़ा सा टाइम स्पेंड वहाँ पर ही किया। उसके बाद बस अभी घर आ चुकी हूँ। तो यहाँ पर मैं कुछ सब्सक्राइबर के नाम लेना चाहती हूँ जो मेरे हर एक वीडियो में फर्स्ट से लेकर अभी तक इतने अच्छे कमेंट देती है। सबसे पहले तो आ, मिस स्वीटी छेत्री, जो मुझे पता नहीं वो मुझे कैसे पहचानती है क्या है, मैंने जो उनका प्रोफाइल देखा है तो उनको तो मैंने नहीं पहचाना, लेकिन गाइस वो इतने अच्छे से मुझे मतलब कमेंट देती है ना कि मतलब मुझे ऐसा लगता है कि वो मेरी बहन है, ऐसे मतलब कमेंट देती है। तो thank you so much Sweety, जो तुम मुझे फर्स्ट वीडियो से लेकर अभी तक इतना अच्छा कमेंट देती हो और इतना अच्छा मतलब एक भी वीडियो तुमने मिस नहीं किया है। तुम्हारी जो कमेंट है, मैं हर दिन देखती हूँ और मुझे ऐसा लगता है कि तुम एक भी मेरा वीडियो मिस नहीं करती। तो thank you so much Sweety, miss Sweety Chhetri. उसके साइड वो दुलियाजान से है, फ्रॉम दुलियाजान बोलकर लिखा था, तो thank you so much, ऐसे ही मुझे प्यार करते रहिएगा। उसके बाद और एक है it's me Manisha Thapa, thank you so much. इनका भी एक यूट्यूब चैनल है गाइस, प्लीज़ उनका भी सपोर्ट कर दीजिएगा। और एक uh, uh, सुदीप छेत्री जो नाम लेने के लिए बोला था, तो thank you so much guys, ऐसे ही मुझे प्यार करते रहिए। और बहुत सारे ऐसे सब्सक्राइबर है गाइस जो पहले से लेकर फर्स्ट वीडियो से लेकर अभी तक मुझे इतना प्यार करते हैं, इतना सपोर्ट करते हैं, इतना अच्छे से कमेंट देते हैं कि मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। इसके लिए thank you so much, ऐसे ही मुझे प्यार करते रहिएगा। और गाइस आज का वीडियो इतना ही, आ, कल का व्लॉग में मैं मिलती हूँ। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और मेरे चैनल पे कोई कोई नए हैं तो प्रीवियस ब्लॉग चेक और जरूर कर दीजिएगा गाइस। सो आज के लिए इतना ही, फिर मिलती हूँ कल के ब्लॉग में। Bye guys, good night, take care, bye.